क्या बात है राजू, यूरोप गया था, तेरी स्टोरी देखी, कौन सी ट्रेन में बैठा था? <laughs> इंडियन ट्रेन थी भाई, वंदे भारत। 98.3 मिर्ची पे आप सुन रहे हैं आदि को और अगर विदेशी ट्रेन के टक्कर में अगर कोई ट्रेन है तो वो है वंदे भारत। और मैं तो कहूँगा इनफैक्ट ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा अच्छी, क्योंकि जो लोग विदेश गए उन्होंने बताई है कि ऐसी फैसिलिटीज़ वंदे भारत में हैं जो बाहर की ट्रेनों में भी नहीं है। तो यार ऐसी और ट्रेन जो है राजस्थान की जनता मांगे ऐसा तो कैप्टन साहब कब हमें और ऐसी ट्रेन्स मिलने वाली हैं और कब जो है हमें इसकी लाइंस को आगे हम एक्सटेंड होता हुआ देख रहे हैं?
वंदे भारत जैसा कि आपको भी पता होगा, लिसनर्स को भी पता होगा कि स्वदेशी निर्मित है, पूरा कंप्लीट स्वदेशी निर्मित है। मतलब मेक इन इंडिया के तहत ये डिज़ाइन से लेकर के डिज़ाइन, मैन्युफैक्चरिंग, पूरा कंप्लीट इसका जो प्रोडक्शन है वो पूरा हमारे यहाँ भारतीय रेल में ही किया गया है। और बहुत ही गर्व की बात है कि भारत में इस तरह की ट्रेनें चल रही हैं। किसने सोचा था पंद्रह साल पहले कि वंदे भारत जैसे ट्रेन चली जाएंगी, चलाई जाएंगी यहाँ पे भारत में, जो कि you know foreign की आपको फील देती है। अमृत भारत स्टेशन की जैसे मैंने बात की, तो ये लगातार यात्री सुविधाओं में जो एक नए आयाम हम स्थापित कर रहे हैं, इसमें वंदे भारत एक अच्छी कड़ी है। और अभी वर्तमान में हम राजस्थान में ऐसे तीन वंदे भारत ट्रेनों का संचालन कर रहे हैं। एक अजमेर से चंडीगढ़ चलती है, जो कि पहले दिल्ली तक चलती थी, उसको चंडीगढ़ तक एक्सटेंड किया हमने। जोधपुर से साबरमती चलती है और जयपुर से उदयपुर चलती है। अभी हाल ही में कुछ दिन पहले ही ये घोषणा भी की गई है कि एक और वंदे भारत की सेवा जो कि उदयपुर से आगरा कैंट तक चलाई जाएगी। जो हमारी जयपुर से उदयपुर है, जो अभी छः दिन चलती है, उसको तीन दिन हम जयपुर से उदयपुर चलाएंगे और तीन दिन हम उसको उदयपुर से आगरा कैंट, जो कि कोटा भरतपुर होते हुए जाएगी आगरा कैंट। सो ये एक नई उदय नई उदयपुर से आगरा कैंट की वंदे भारत की नई सेवा की शुरुआत भी जो है दिनांक दो सितंबर से होने वाली है और राजस्थान को एक और वंदे भारत इस तरह से मिल जाएगी।
क्या बात है मतलब आने वाले समय में वंदे भारत ही वंदे भारत होने वाली है। खैर सर से बातचीत रहेगी जारी। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम पेज पे आ सकते हैं, मिर्ची आदि इंस्टाग्राम का पता। अभी के लिए गाने ओनली ऑन 98.3 मिर्ची, it's hot.